असलाव अलेकूं मैं जुबिर सर्फ फातिम अर्दु गल साइस्कुल फैशपूर से पैरे बच्चों हम आठी जमात के मज़़ून जेनरल साइंस के सबब नंबर 13 किमे तब्दिली और किमे बंदिश इसका मुतायला कर रहे हैं पैरे बच्चों इससे पहले की वीडियो में हमने देखा किमे तब्दिली किसे कहते हैं इबारती मसावात और किमे ताम मुल को किस तरह लिखा जाता है और किस तरह जाहिर गया जाता है पहरे बच्चों हमने रोज मर्रा की जिंदगी के अंदर कुदरती कीमिय तब्दिली और इनसान की पैदा करदा तब्दिली इसके बारे में भी मालूमात आसिल कर जोके है पहरे बच्छों, हम आज की वीडियो में कीम्याई बंदिश किसे कहते हैं इसके बारे में मज़िद मालूमात हासिल करेंगे तामूल के दौरान कीम्याई बंदिशे तूठती है और नई कीम्याई बंदिश तैयार होकर नई अशिया हासिल होती है एलेक्ट्रोन का मुसमन या सनाई हालत मुकमन ना रखने वाले जो हर कीमियाई बंदिशे तयार करते हैं कीमियाई बंदिश तयार करते वक्त जो हर उनके गिरखते एलेक्ट्रोन का इस्तेमाल करते हैं ये कीमियाई बंदिश कहलाती है प्यारी बच्चों आयनी बंदिश मुखालिफ बर्की बार के हमिल मुस्बीत आयन और मन्फी आयन के दर्मियान बर्के सकुनी की कुवत कशिश ते तैयार होने वाली की नई बंदिश को आयनी या आयनी बंदिश या बर्की गिरफ्त बंदिश कहते हैं आयनी मुरकब एक जायद एक या जायद आयनो बंदिशों से तयार होने वाले मुरकब को आयनी बंदिश कहते हैं मिसाल के तोर पर CAO, KF, NGCL2 और NACL प्यारे बच्चों आयनी बंदिश में एलेक्ट्रोन का लेंदिन होता है आयनी बंदिश में जोहर एलेक्ट्रोन होकर या एलेक्ट्रोन हसिल करके अपनी मुसम्मन सनाई हालत को हसिल करते हैं इसी का अगला हिस्सा हम गिरप्त बंदिश जब यक्सा खुसोसियत के हामिल अनासिर के जोहर मिलाब करते हैं तब हम गिरफ्त बंदिश तयार होती है हम गिरफ्त बंदिश में एलेक्ट्रोन का लेंदेन नहीं होता बलके एलेक्ट्रोन के साजेदारी होती है साजेदारी करने वाले एलेक्ट्रोन दोनों जोहरों में मुश्तरिक होने की वज़े से दोनों जहुरों की मुसंबन सनाई हलात मुकम्मल होती है दो जहुरों के एक दूसरे से अपने गिरफ्ती एलेक्ट्रोन के साजेदारी करने पर जो कीमिय बंदिश तयार होती है उसे हम गिरफ्त बंदिश कहते है झाले गिरफ्त बंदिश कहते है